दोस्तों आपका हारदिक स्वागत है सावन का महीना दो हजार तेईस चार जुलाई दिन मंगलवार को पर रहा है बहुत ही शुभ योग बन रहे हैं ये दिन साक्षात मंगलकारी है इस दिन आप भगवान शिव की पूजा अवश्य करें दोस्तों सावन का पहला सोमवार कब और रक्षा बंधन का त्योहार मनाया जाएगा तीस अगस्त बुधवार के दिन दोस्तों लेकिन क्या आप जानते हैं कि सावन के पवित्र महीने में पांच गलती नहीं करनी चाहिए भगवान भोलेनात को तीन चीजें सोमवार के वरत में नहीं चरहानी चाहिए साथ ही सा सावन का व्रत कभी नहीं करना चाहिए घोर पाप लगता है घर बर्बाद हो जाता है तो दोस्तों bist अगाजनु कमार आप सभी को एक बार फिर से स्वागत हैं तो चलिए आपको बताते हैं लेकिन उससे पहले दोस्तों सावन सोमवार व्रत विधी इस प्रकार है, सावन सोमवार के दिन जल्दी उठकर स्नान करें, इसके बाद भगवान शिव का जला भी शेक करें, साथ ही माता पारवती और नंदी को भी गंगा जल या दूध चढ़ाएं और चाहे कुछ भी हो जा शिवलिंग पर तुलसी का पत्ता गलती से भी ना चढ़ाएं, नहीं तो हो जाएगा सब उल्टा, इससे पाप लग सकता है, पंचामरित से ही रूदराभी शेक करें और बेलपत्र अर्पित करें, शिवलिंग पर धतूरा, भांग, चंदन और चावल चढ़ाएं और सभी क तिलक लगाएं, प्रसाद के रूप में भगवान शिव को भी शक्कर का भोग लगाएं, दूप दीट से गनेश जी की आरती करें, और आखिरी में भगवान शिव की आरती करें, और प्रसाद बाटे, दोस्तों सावन में कौन कौन सी गलतिया करने से शिव नाराज होते हैं आईए ये भी जान लेते हैं, दोस्तों सावन के पवित्र महीने में सुभा जल्दी उठना चाहिए नहीं, तो शिव नाराज हो जाएंगे, सावन के महीने में हरी सबजियां दूशित हो जाती है, इसलिए देखकर खाना चाहिए, उसमें कीडे वगैरा हो सकते हैं, जो आपक सावन के महीने से गलती से भी मास मत खाना, मदिरा मत पीना, लहसुन, प्यास कभी मत खाना दरसल इस पवित्र महीने में इनको खाने से व्यक्ति को पाप लगता है, और नरक में जाना पड़ता है, घर में किसी भी सदस्य को चुबली याद ही नहीं करनी चाहिए, नफरत नहीं फैलानी चाहिए, घर में साफ सफाई रखनी चाहिए, सुबह जल्दी उठना चाहिए और रात में जल्दी सो जाना चाहिए, सावन के महीने में बाल, ना खून, शेविंग आदी नहीं करना चाहिए, इससे आपको पाप लगता है और भगवान शिव क्रोधित हो जाते हैं, सावन के महीने में में मीठा बोलने वाला व्यक्ति भगवान शिव की क्रिपापा लेता है वे व्यक्ति जल्द ही करोडपती बन जाता है क्योंकि उसके सर पर भगवान शिव का आशिर्वात बन जाता है सावन में जितना हो सके गरीबों की सेवा करें भंडारा करवाएं गरीबों में कपड़े आदी बाटे उस्तों चाहे कुछ भी हो जाएं, भगवान शिव के पास पाँच चीजे गलती से भी मत रखना, आपका वरत तूट सकता है, शिवजी होते हैं, नाराज तो चलिए जान लेते हैं, नमबर एक, जहां रखा हो शिवलिंग या महादेव की कोई भी प्रतिमा हो, तो वहाँ पर भूल कर भी चपल जूते नहीं लेकर जाने चाहिए, जरा सोचिए, जब आपके कमरे में कोई चपल लेकर प्रवेश करता है, तो आपको कितना क्रोधाता है, इसी कारण महादेव भी आपसे नाराज हो जाते हैं, और आपको मिलने वाला फल नश्ट हो जाता है, ऐसे में मं कमरे की चपल हमेशा शुद्ध रहती है, इसे देव शक्तिया नाराज होती है, नमबर दो, अक्सर महिलाओं को मासिक धर्म आ जाते हैं, और वो बिना किसी को बताए पूजा पाठ कर लेती है, जो की शास्त्रों में वर्जित माना गया है, इस समय महिलाओं को जानकर भी अ आप से क्रोधित हो सकती है, ऐसे समय में शिवलिंग को छूना घोर पाप के बराबर माना गया है, जरा सोचिए ऐसी अवस्था में जब महिला को बुरा लगता है, तो इश्वर को कितना बुरा लगेगा, इसलिए महिलाओं को ऐसी अवस्था में मंदिर या घर में पूजा पाठ, भगवान की प्रतिमा को छूना या तुलसी में पानी भी नहीं डालना चाहिए, तुलसी का पौधा भी सूख जाता है, जब देव शक्तियां नाराज होती है, तो लाजमी है कि घर में कंगाली और गरीबी लड़ाई जगडे होने लगते हैं, ऐसा कभी मत करना, दो पाठ सदैव पालेता है, वास्तु शास्त्र के अनुसार शिवलिंग से हर वक्त उर्जा का संचार होता रहता है, इसलिए शिवलिंग पर जलधारा हमेशा होनी चाहिए, जो उर्जा को शांत रखता है, कुछ लोग अपने घर में शिवलिंग तो रख लेते हैं, लेकिन व जरूर पुरान में बताया गया है, कि इससे उल्टा घर में विनाश हो सकते हैं, नंबर चार क्शास्त्रों में बताया गया है, कि तुलसी और महादेव का बैर माना गया है, इसी कारण तुलसी में शिवलिंग और गनेश की प्रतिमा को ना रखें, कई लोग जाने अंजान में शिवलिंग को तुलसी में रख देते हैं, और घर में परिशानिया आनी शुरू हो जाती है, इससे महाशक्तिया क्रोधित हो जाती है, शिवलिंग पर तुलसी कभी ना रखे तुलसी में और शिवलिंग में कुछ दूरी होनी चाहिए, नंबर पांच, घर का बना मंदि या बाहर का मंदिर किसी भी मंदिर में ऐसे व्यक्ति को प्रवेश नहीं करना चाहिए, जिसने सनान ना किया हो, किया उसने मास खाया हो, अगर आप शारिरिक रूप से गंदे हैं, तो मंदिर के आसपास कभी ना जाए, घर के बने मंदिर में कोई कपड़ा आदी डाल देना चाहिए, जरा आप ही सोचिये क्या आप मास खाकर या बिनासनान के भगवान के पास जाएंगे, तो क्या वो आप से प्रसन्न होंगे, बिल्कुल भी नहीं, वो आप से क्रोधित हो सकते हैं, और आप से नाराज हो सकते हैं, शास्त्रों में इसे घोर पाप माना गया है, इस ऐसा दुष्ट स्वभाव मनुष्य की बर्बादी का कारण बन सकता है। ऐसा ना करे इश्वर के सामने हमेशा नहाद होकर मन पवित्र लेकर ही जाना चाहिए। इससे सभी शक्तियां आप से प्रसन्न रहती है। इसी के साथ ही क्या आप जानते हैं कि सोमवार के व्रक्त में यह फल कभी नहीं खाया जाता। अगर आप गलती से भी इस फल को खा लेते हैं तो जिंदगी भर भगवान शिव के क्रोध का सामना करना पड़ता है। आपका व्रत धंग हो सकता है। यहां तक कि आपके परिवार पर कश्ट आ सकते हैं। कम से कम सोमवार के व्रत में ऐसा कभी न करें। दोस्तों, नमबर एक, सोमवार का व्रत हो या सावन का व्रत आपको नाशपाती नहीं खाना चाहिए। दरसल इस फल का नाम ही नाश यानी की नाश करने वाला होता है। इसलिए इस फल को व्रत में नहीं खाना चाहिए। व्रत आदी को छोड़कर किसी और दिन आप कभी भी ये खा सकते हैं, लेकिन अगर जिस दिन आपने वरत रखा हो, उस दिन नाशपाती का सेवन भूल कर भी ना करें, भगवान को नाशपाती भी नहीं चड़ाना चाहिए, दोस्तों इसके अलावा कुट्टूर या सिंधाडे का आटा खाने से भी आपका वरत तूट सकता है, आपको बता दें कि लंबे समय से रखा हुआ आटा आपका वरत भंग कर सकता है, दरसल पुराने आटे में गुन आदी कीडे वगेरह पढ़ जाते हैं, जो ठीक तरह से दिखाई नहीं देते, ऐसा आटा खाने पर दरसल आप मास का सेवन करते हैं, वरत में क कीडे खाना तो घोर पाप माना गया है, और आपका वरत भी भंग हो जाता है, वरत में ताजा आटा खाना चाहिए, लंबे समय से रखे हुए आटे में कीडे पढ़ जाते हैं, ऐसा कभी ना करें, वरत में हमेशा शुद्धता ही रखनी चाहिए, तो दोस्तों आज की वीडियो से कोई भी सवाल है, तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखे, और आपके पास कोई भी सवाल नहीं, तो यस लिखे, क्योंकि यस लिखने से वीडियो बनाने का मोटिवेशन मिलता है, धन्यवाद.